hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है संजीव मल्होत्रा और आज हम लेके आए हैं टॉपिक जो आपको आ, इतना मुश्किल नहीं लगेगा, क्योंकि अगर आपने कुछ पुरानी वीडियोस देखी होंगी, ठीक है। आज हम बात करेंगे DANIEL CELL के बारे में, DANIEL CELL. और DANIEL CELL को समझने से पहले आपको इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के बारे में पता होना चाहिए, जो जैसे मैंने कहा कि हमने पिछली वीडियोस में उसे एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर आप वो अच्छे से देखोगे तो आपको DANIEL CELL बहुत आसान लगेगा, कोई मुश्किल चीज नहीं होने वाली, ठीक है। तो DANIEL CELL, DANIEL CELL same वही इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, फर्क किस चीज का है? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में क्या होता था, जिसमें क्या होता था कि जो हमारी, हम क्या कन्वर्ट होती थी उसमें, कन्वर्जन किस चीज की होती थी, जो हमारी केमिकल एनर्जी होती थी, जो केमिकल एनर्जी किस में कन्वर्ट होती थी, हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। किस में कन्वर्ट होती थी, हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। जैसे केमिकल रिएक्शंस होती थी, ऑक्सीडेशन रिडक्शन होती थी, और किस में कन्वर्ट हो जाती थी, उसमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती थी। और उसमें क्या होता था कि इस तरीके से कुछ होता था, अगर आपने देखा हो, इधर भी इधर भी ऐसे। शॉर्ट में आपको ब्रीफ में समझा दूंगा आपको फटाफट से कि अगर हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को रिकैप करें, DANIEL CELL जो हमने पढ़ा था उसमें क्या करते थे, एनोड लेते थे, जिंक रॉड ले लिया था हमने एनोड, जिस पे चार्ज क्या होता था नेगेटिव, और इस पे चार्ज क्या होता था पॉजिटिव, ठीक है। ये क्या थी हमारी कैथोड। लगता है पुलिस आ चुकी है और ये अभी आपको पता ही है कर्फ्यू चल रहा है सात बजे के बाद, तो सभी जितनी भी शॉप्स हैं वो बंद करवाने के चक्कर में आए हैं, ठीक है। चलिए अब, अब लगता है कि चली गई पुलिस, अब हम इस पे फोकस करते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में क्या करते थे कि इस तरीके से एनोड को, एनोड को जैसे जिंक को, जिंक एनोड को उसके ही सोल्यूशन में डालते थे जिंक सल्फेट में, और कॉपर कैथोड क्या लेते थे, कॉपर, कॉपर लिया था, ये कॉपर, कॉपर रॉड, इसको हम किस में लेते थे, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन में, ठीक है। और यहां पे इसको हम इस तरीके से लगा देते थे, ठीक है। और यहां पे जो मेन चीज आती थी हमारी, ये साल्ट ब्रिज होता था। और साल्ट ब्रिज में क्या आता था, कोई इलेक्ट्रोलाइट होता था जैसे K N O three, potassium nitrate वगैरह। ये रिकैप कर रहा हूं। ये क्या करता था, लूज। यहाँ पे क्या होती थी, ऑक्सीडेशन। एनोड पे क्या होती थी, ऑक्सीडेशन। जैसे मैंने कहा कि लोन, मैंने बताया था ना उस दिन, लोन, एनोड नेगेटिव, एनोड का मतलब नेगेटिव, ओ का मतलब ऑक्सीडेशन, एल का मतलब लेफ्ट साइड, लेफ्ट में, इसके बारे में बता रहा हूं। तो एनोड पे चार्ज नेगेटिव, एनोड करेगा ऑक्सीडेशन, कैथोड पे चार्ज पॉजिटिव, कैथोड पे होगी रिडक्शन। रिडक्शन मतलब गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ऑक्सीडेशन मतलब लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ पे क्या होता था, इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव करते थे, ये लूज करता था और ये गेन करता था यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता था, जैसे ही जिंक लूज करता था अपने इलेक्ट्रॉन्स तो बनता था जिंक टू प्लस, मतलब ऑक्सीडेशन होती थी, और ये गेन करता था electrons, copper sulphate, copper two plus और सल्फेट टू नेगेटिव बनते थे। ये कॉपर टू प्लस क्या करता था, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन करके कॉपर सॉलिड बना देता था। ये एक्वस होता था, ये सॉलिड था, ये एक्वस था। ये मैंने पिछली वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है रिडक्शन। मतलब ये कॉपर टू प्लस जो कॉपर सल्फेट है, ये सारा सोल्यूशन कॉपर सल्फेट है, ये कॉपर सल्फेट कॉपर टू प्लस और सल्फेट टू नेगेटिव में डिसोशिएट होता है, और ये कॉपर टू प्लस क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन्स को गेन करके कॉपर सॉलिड बन जाता है, मतलब गेन किया तो रिडक्शन हो गई। तो इधर क्या होता था, जिंक अपने इलेक्ट्रॉन लूज करता था और जिंक टू प्लस बनाता था। यहाँ पे जिंक टू प्लस बढ़ जाते थे, जिंक टू प्लस बढ़ते थे, यहाँ पे सल्फेट टू नेगेटिव बढ़ जाते थे, क्योंकि कॉपर टू प्लस तो ले लिया ना दो इलेक्ट्रॉन्स, बचा कौन, सल्फेट। यहाँ पे सल्फेट टू नेगेटिव बढ़ते थे। फिर यहाँ पे रोल आता था साल्ट ब्रिज का। साल्ट ब्रिज क्या करता था, ये पॉजिटिव चार्ज है तो इधर से ये वाला नेगेटिव चार्ज, क्योंकि पोटेशियम नाइट्रेट तोड़ो तो क्या बनता है, के प्लस और के प्लस और एनओ थ्री नेगेटिव। इधर से एनओ थ्री नेगेटिव आता था और इस चार्ज को, पॉजिटिव चार्ज जो बढ़ा हुआ पॉजिटिव चार्ज है उसको न्यूट्रलाइज करता था। इधर क्या होता था, नेगेटिव चार्ज बढ़ता था तो के प्लस आता था और सल्फेट को न्यूट्रलाइज करके पूरे सेल को न्यूट्रलाइज कर दिया जाता था। ये साल्ट ब्रिज का फंक्शन था कि न्यूट्रलिटी को मेंटेन करके रखता था और पूरे का पूरा सर्किट कंप्लीट करता था। DANIEL CELL भी सेम वैसे ही है, बस फर्क कहां पे आएगा, सेम फंक्शनिंग वैसे है। यहां पे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल तो है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल ही है, पर इसमें फर्क कहां पे है कि यहां पे साल्ट ब्रिज यूज हो रहा है, पर यहां पे DANIEL CELL में एक ही बीकर में सब कुछ हो रहा है और उसमें साल्ट ब्रिज नहीं है। साल्ट ब्रिज की जगह पे हमने क्या लगा दिया, पोरस पॉट लगा देते हैं, ठीक है। अभी उसकी मैं आपको डायग्राम बना के देता हूं और सेम रिएक्शन सेम रहेंगी, सब कुछ सेम है, बस ये अलग-अलग बीकर में हो रही है और ये भी अलग अलग बीकर में नहीं, एक ही बीकर में होगी, ठीक है। उसमें साल्ट ब्रिज आएगा, यहाँ पे साल्ट ब्रिज नहीं आएगा, यहाँ पे पोरस पॉट आएगी, बाकी रिएक्शन सेम रहेगी। यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन रिडक्शन, यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन और रिडक्शन होने वाली है। चलिए अब डायग्राम बना के देखते हैं। चलिए अब ये देखिए, इसमें हमने साल्ट ब्रिज को रिप्लेस कर दिया है पोरस पॉट के साथ। अब इसमें हम लेंगे सेंटर में जिंक रॉड, यहाँ पे भी जिंक रॉड थी, यहाँ पे भी जिंक रॉड है। जिंक रॉड को किसमें हमने डिप किया था, उसके सोल्यूशन में, जिंक सल्फेट में, ठीक है जी। यहाँ पे भी करो, ये जिंक रॉड किसमें डिप की हमने, ये किसमें डिप की, जिंक रॉड किसमें डिप की हुई है, जिंक सल्फेट में, ठीक है जी। वन मोलर कंसंट्रेशन ले लो। फिर वहां पे क्या होता था, इसको सेपरेट करते थे, ठीक है। यहां पे भी सेपरेट किया है, पर यहां पे क्या आ गया अब, इधर क्या है, कैथोड, कैथोड, कैथोड क्या है, मतलब इसमें क्या डिप क्या लिया हमने, कॉपर नहीं, यहां पे भी हमने कॉपर वेसल ले लिया। कॉपर वेसल पे चार्ज क्या होगा, पॉजिटिव, क्योंकि कॉपर वेसल क्या है, कैथोड। यहां पे भी कॉपर पे चार्ज क्या आता था, पॉजिटिव, इसे क्या मानते थे, कैथोड, इसे भी कैथोड माना, ठीक है। अब zinc rod, zinc rod zinc sulphate में डाली है, जिंक रॉड मतलब यहां पे ऑक्सीडेशन होगी, ये एनोड है, एनोड है तो यहां पे क्या होने वाली है, ऑक्सीडेशन। एनोड पे क्या होगी, ऑक्सीडेशन। और ये मैंने क्या बताया था कि कॉपर में, कॉपर में ये हमने क्या डाल दिया, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन डाल दिया। जैसे ये कॉपर रॉड थी, किसमें डाला था, कॉपर सल्फेट में, ठीक है। यहाँ पे भी कॉपर वेसल है, इसमें क्या डाला हुआ, कॉपर सल्फेट डाला हुआ, ठीक है। तो ये हमारी जिंक रॉड आ गई, ठीक है जी, क्लियर। बाकी सारा काम वैसे ही जैसे यहां पे हो रहा है। यहां पे चार्ज नेगेटिव, क्योंकि नेगेटिव क्यों, क्योंकि ये एनोड है, एनोड ऑक्सीडेशन करेगी, एनोड पे चार्ज नेगेटिव। यहां पे भी एनोड पे चार्ज नेगेटिव क्योंकि करेगी ऑक्सीडेशन। यहां पे कैथोड, कैथोड रॉड, यहां पे भी हमारा कैथोड का वेसल कॉपर, जो कॉपर वेसल लिया है, इसमें हमने कॉपर सल्फेट लिया है, यहां पे भी कॉपर सल्फेट लिया, काम सारा वही। पर साल्ट ब्रिज कहां गया, साल्ट ब्रिज हमारा ये पोरस पॉट आ गया, ठीक है। इसमें हम क्या ले सकते हैं, एच टू एस ओ फोर डाल सकते हैं, इलेक्ट्रोलाइट ले सकते हैं, एच टू एस ओ फोर।
ठीक है, H two S O four टूटेगा, H plus ion sulphate ions बनेंगे ना, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस। अब रिएक्शन सेम, रिएक्शन सेम होगी, ठीक है। जैसे रिएक्शन होगी तो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे इधर, करंट इधर फ्लो करेगा, जैसे वहां पे हो रहा था। यहाँ पे क्या है, इधर से इलेक्ट्रॉन्स निकल के पोरस स्पॉट जो है, स्पोर्स है, उसमें से निकल के इधर जाएगा, इधर जाएगा, और इधर कौन है, इधर कौन है, कॉपर, कॉपर, इधर क्या बनेंगे, कॉपर टू प्लस और सल्फेट आयंस, कॉपर टू प्लस और सल्फेट आयंस बनेंगे यहाँ पे, सल्फेट नेगेटिव आयंस। ये कॉपर टू प्लस आयन क्या करेंगे, जो इलेक्ट्रॉन इधर से आएंगे वो <coughs> कॉपर टू प्लस क्या लेगा, अपनी तरफ ले लेगा और रिडक्शन हो जाएगी, और यहाँ पे कॉपर क्या होना शुरू हो जाएगा, डिपॉजिट होना शुरू शुरू हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे यहाँ से जिंक खत्म होना शुरू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जिंक लूज कर रहा है, ऑक्सीडेशन हो रही है। पर हो किसके जरिए हुआ, बाकी सारा सेम ही है, बस फर्क क्या है, यहाँ पे साल्ट ब्रिज लगा हुआ था न्यूट्रलिटी को मेंटेन करने के लिए, यहाँ पे पोरस स्पॉट आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पे सल्फेट, जब सल्फेट आयंस बढ़ेंगे, सल्फेट आयंस यहाँ पे बढ़ेंगे, यहाँ पे बढ़ते थे तो यहाँ से कुछ आता था, पॉजिटिव आता था। अब यहाँ पे सल्फेट आयंस जब बढ़ेंगे तो इसे न्यूट्रलाइज कौन करेगा, ये H two S O four, H two S O four में H plus और सल्फेट आयंस, ये पॉजिटिव चार्ज, ये H plus आयन इस सल्फेट को क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा नेगेटिव को। और यहाँ पे जिंक टू प्लस आयंस बढ़ेंगे, ठीक है। अगर जिंक टू प्लस आयन यहाँ पे बढ़ने शुरू हो जाएंगे तो इसका जो सल्फेट है नेगेटिव चार्ज, इसमें पड़े हुए जिंक टू प्लस आयंस को, पॉजिटिव चार्ज को ये सल्फेट क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा, ठीक है। तो रिएक्शन वही बनी सेम जो हम बनाते आ रहे हैं। जिंक ने क्या किया, जिंक ने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन लूज किए, जिंक ने लूज किए, जिंक टू प्लस बन गया, मतलब ऑक्सीडेशन हो रही है। कॉपर टू प्लस क्या कर रहा है, एक्वस, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन कर रहा है और कॉपर सॉलिड बना रहा है, ये एक्वस, ये मतलब क्या हो रही है, रिडक्शन। और दोनों के करें तो ओवरऑल रिएक्शन बन गई zinc plus copper two plus, zinc two plus copper solid, aqueous, aqueous solid, ठीक है। तो ये क्या बनी हमारी ओवरऑल रिएक्शन बनी, जैसी जैसी हमारी रिएक्शन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में होती थी, जैसे साल्ट ब्रिज वहां पे यूज होता था, यहां पे हमारी पोरस पॉट, इसे लिख दो, ये हमारी क्या है, पोरस पॉट DANIEL CELL में सेम सेम चीज, वही काम करेगा, वही ऑक्सीडेशन रिडक्शन यहां पे हो रही है, वही वहां पे हो रही थी। वहां वहां पे साल्ट ब्रिज था, यहां पे साल्ट ब्रिज यूज नहीं हो रहा। तो इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस जो है वो क्या है, विदाउट यूजिंग साल्ट ब्रिज। यहाँ पे साल्ट ब्रिज यूज हो रहा था, जो साल्ट ब्रिज का काम वो पोरस पॉट ने कर दिया। वैसे जिंक लूज कर रहा है, वहां पे भी कर रहा था, यहाँ पे कॉपर गेन कर रहा था, ions copper gain, ions electrons gain कर रहे थे, यहाँ पे भी कर रहा था, सेम रिएक्शन वैसे ही रहेगी, ठीक है। तो ये है हमारा DANIEL CELL. होप कि आपको DANIEL CELL अच्छे से क्लियर हो चुका है, पर इस DANIEL CELL को समझने से पहले आपको ये वाला लेक्चर देखना पड़ेगा, पीछे मैं उसका आपको आई बटन पर लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही था, मुझे इजाजत दीजिए। Thank you, good bye, take care.